तो class 11 के सभी विद्यार्थी, जिस घड़ी का आपको इंतजार था, इतिहास का जो अर्धवार्षिक पेपर है वहां आपका आ चुका है। mp board का यहाँ पेपर है, एकदम रियल 100% गारंटी है, एकदम रियल पेपर है। यही पेपर आपका अर्धवार्षिक परीक्षा में आने वाला है, ठीक है। चलिए, वार्षिक परीक्षा के पेपर भी इसी चैनल पर आपको उपलब्ध कराए जाएंगे। हाल फिलहाल आप क्या करिए, ardhvaarshik paper को समझिए। चंगेज खां का प्रारंभिक मूल नाम क्या है? तो तेमुजिन उनका नाम था भैया। औद्योगिक क्रांति की यदि बात करें तो सर्वप्रथम कौन से देश में हुई थी? तो वो इंग्लैंड में हुई थी, ठीक है। अब कौन सी शताब्दी की यदि बात करें तो शताब्दी पूछी गई तो 18वीं शताब्दी है। औद्योगिक क्रांति किस क्षेत्र में हुई थी? तो सबसे पहले हुई थी कपड़ा निर्माण में। देखिए यहाँ पर एक औद्योगिक क्रांति से संबंधित तीन प्रश्न दिए गए हैं, आप समझ सकते हैं कितने महत्वपूर्ण होंगे। तो ये वार्षिक परीक्षा में भी आपके तीनों में से एक प्रश्न जरूर आएगा, ठीक है। छोप खाने का आविष्कार किसने किया? तो गुटेनबर्ग एकदम राइट रहेगा, ठीक है। अब चलते हैं रिक्तिस्थान की तरफ। पहला है चंगेज खान की विधि सहायता को रिक्तिस्थान नाम से जाना जाता है, तो यास नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? यास। वर्तमान में जापान की राजधानी कौन सी? तो टोक्यो है। क्या है? टोक्यो। चंगेज खान के पिता यूसेजेई कौन से कबीले के मुखिया थे? तो वो थे कियात कबीले के। कौन से कबीला था वो? कियात। सेफ्टी लैंप का जो आविष्कार है वो किसने किया था? हम्फ्री ने किया था। किसने? हम्फ्री। डिवाइन कॉमेडी के जो लेखक है वो कौन थे? दांते थे। नंबर जो 3 है इसमें आपको जोड़ी दी गई है और जोड़ी को आप ध्यान से आप समझिएगा। जेम्स, जेम्स का देखिए वर्सनी कैनाल आ जाएगा। जॉर्ज स्टीफेंसन रेल इंजन का आविष्कार। सारगोन का मिलान होगा आपका मारी से। जॉन के, जॉन के का आ जाएगा आपका फ्लाइंग शटल। टॉमर मूर, अंतिम जो बचा हुआ है यूटोपिया, एकदम राइट रहने वाला है। यदि हम क्वेश्चन नंबर 4 की बात करें तो देखिए क्वेश्चन नंबर 4 में देखिएगा, फिर मैं बोल दूं यही हूबहू पेपर आपका mp board में आने वाला है। बहुत सारे बच्चे यहाँ तक वीडियो देखकर चले गए होंगे, जो देख रहे हैं उनके लिए बता दूं कि यही पेपर आपका mp board में अर्धवार्षिक परीक्षा में आएगा, ठीक है। चलिए एक वाक्य में उत्तर है, मेसोपोटामिया सभ्यता किस नदी के घाटी के किनारे विकसित हुई थी? तो देखिए यहाँ पर नाम लिख रहा हूं मैं उसका, दजला और फरात नदी के किनारे। कौन सी नदी है वो? दजला और फरात नदी के, ठीक है, नदी के किनारे, पूरा लिखिएगा आप। चलिए इसके बाद क्या है, ऑस्ट्रेलिया की खोज किसने की? तो कैप्टन जेमदा ने की थी। किसने? कैप्टन जेमदा। मंगोलिया राष्ट्र का महानायक किसे कहा जाता है? तो चंगेज खान को। किसको? चंगेज या या वर शब्द का से आपका क्या आशय है? तो धुमुक ककड़ी, धुम ककड़ी। कोलंबस कहाँ का निवासी थी? तो इटली की। ठीक है, चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर जो पाँच है उसमें सत्य सत्य आपके दिए गए हैं, देखिए ध्यान से पढ़ते हैं उन्हें भी। मंगोल पश्चिमी यूरोप के मूल निवासी थे, ठीक है, असत्य बात है। माया सभ्यता के लोग लेखन कला से परिचित नहीं थे, असत्य थे। प्रथम अफीम युद्ध उन्नीस सौ चार चालीस ईस्वी में प्रारंभ हुआ, ये बात भी गलत है। देखिए यहाँ पर एक बात मैं आपको क्लियर कर दूँ, ये देखिए पांचों है और पांचों ही आपके असत्य है, लेकिन ध्यान रखिएगा ऐसा नहीं है कि वो तो देखिए यहाँ पर योग लग गया कि दोनों ही पांचों असत्य, तो आप ऐसा मत करिएगा कि तुक्का लगा के आ जाए कि असत्य, थोड़ा सा प्रश्नों को भी पढ़िएगा समझिएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद में यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर छः आपका है, चंगेज खान कौन था, ठीक है। इसके बाद औद्योगिक क्रांति के कोई दो परिणाम लिखने हैं, क्वेश्चन नंबर आठ, ये है क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर दस, ठीक है। हूबहू पेपर आएगा, ठीक है। फिर मैं बोल रहा हूँ जो बच्चे इस पेपर को अभी देख रहे हैं एकदम आप हंड्रेड परसेंट श्योर रहिएगा, पक्का रहिएगा, यही पेपर आपका mp board में आएगा। तो आपके जो खास मित्र हैं उनके साथ भी इस वीडियो को साझा करिएगा ताकि उन्हें भी इसका लाभ मिल सके, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सत्रह है, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, उन्नीस, बीस, क्वेश्चन नंबर जो बाईस है इसमें आपको से पूछा गया कि ऑस्ट्रेलिया के आर्थिक विकास पर आपको टिप्पणी बतानी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर जो उनतीस है आपका, आपको पता है कि मानचित्र का प्रश्न हंड्रेड परसेंट आता है, तो ये मानचित्र का प्रश्न रहा आपका, आपको यहाँ पर मानचित्र भी दिया जाएगा भरने के लिए, ठीक है। तो यहाँ, यहाँ तक आपका class 11th का history का paper. यदि आप चाहते हैं कि दूसरे पेपर भी आप, अ, को एकदम रियल पेपर मिले तो आपको एकदम फ्री, एक रुपया शुल्क किसी को नहीं देना है, केवल और केवल सब्सक्राइब करना है चैनल को, बस इतना सा काम करना है। और जैसे कोई सा पेपर डले तो तुरंत देख लीजिएगा, ना जाने कौन से समय उसको हमें डिलीट करना पड़े। आपके लिए विशेष, आपके लिए यहाँ पर चैनल पर ये पेपर डाले जा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि मेरा उद्देश्य सिर्फ यही है कि आपको अच्छे अंक दिलाऊं और अंक दिलाकर ही रहूँगा, ठीक है, इसलिए मैं रिस्क भी ले रहा हूँ। तो आपको चैनल सब्सक्राइब करके रखना, नोटिफिकेशन ऑन, जैसे ही वीडियो डलता है तुरंत देख लीजिएगा।